माँ मेरी जॉब लग गई, जानती हो कितनी अच्छी तनख्वाह है मेरी, अपने पूरे खानदान में मेरे जैसी जॉब किसी के पास नहीं है।
रोहन खुश होते हुए बोला। रोहन की माँ भी ये खबर सुनकर बहुत खुश हुई। वो बोली,
भगवान का शुक्र करो कि तुम्हारी मेहनत रंग लाई है।
फिर रोहन बोला,
माँ कल ऑफिस से आते वक्त मैं बहुत सारी मिठाइयाँ ले आऊंगा, आप सब में बांटना, पड़ोसी रिश्तेदार सब में।
ये सुन माँ बोली,
अरे बेटा, क्या जरूरत है तुम्हें, कल ही तुम्हारी जॉब लगी है। जितने लोग भला चाहने वाले होते हैं उतने लोग बुरा चाहने वाले भी होते हैं। कुछ लोगों की नज़र बहुत बुरी होती है बेटा, जो लोहे को भी पिघला दे, फिर हम इंसानों की क्या ही औकात है।
माँ की बात सुन रोहन बोला,
माँ तुम भी क्या क्या सोचती रहती हो, कोई नजर वजर नहीं लगती किसी को। अरे जब इतनी अच्छी जॉब लगी है मेरी तो क्यों ना बताओ किसी को, लोगों को भी तो पता चलना चाहिए कि मेरे ऑफिस में मेरा क्या मकाम है, कितनी अच्छी सैलरी है मेरी, घर गाड़ी सब कुछ है मेरे पास, तो क्यों ना बताए सबको। आप टेंशन मत लो माँ, सब कुछ ठीक है और रहेगा। और माँ जिसके घर में भी मिठाई बांटने जाओ वहां मेरी खूब तारीफ भी करो, ताकि जो लोग जलते हैं वो मुझसे और जले। सच में ये देखकर मुझे बहुत मजा आने वाला है।
रोहन की बात सुन माँ को थोड़ा अजीब तो लगा, फिर भी वो बोली,
ठीक है बेटा, जैसे तुम कहो वैसे ही कर लेंगे।
कहकर माँ किचन में चली गई। अगले दिन रोहन माँ से बोला,
माँ कल हमें नंदनी के घर जाके उसकी माँ से उसका रिश्ता मांग लेना चाहिए, क्योंकि नंदनी की माँ ने मुझसे ये शर्त रखी थी कि मेरी अच्छी जॉब लगेगी तभी नंदनी की शादी मुझसे होगी। अब जब मैंने उनकी शर्त पूरी कर दी है तो हमें देर नहीं करनी चाहिए।
ये सुन माँ बोली,
देखो बेटा, अभी भी सोच लो, क्योंकि नंदनी मुझे मतलबी और लालची लगी। मुझे लगता है कि जब तक तुम्हारा सब कुछ ठीक है वो सिर्फ तब तक ही तुम्हारे साथ है। ऐसी लड़कियां कभी भी बुरे वक्त में साथ नहीं देती।
माँ की बात सुनते ही रोहन थोड़ी नाराजगी दिखाते हुए बोला,
माँ अगर आप ऐसी ही सोच रखोगी नंदनी के बारे में तो कभी भी आप उसे खुले दिल से नहीं अपना पाओगी। वो एक अच्छी लड़की है, वो पैसों से नहीं मुझसे प्यार करती है। और शादी से पहले तो ऐसी शर्तें लड़की वाले रखते ही है, हर कोई अपनी बेटी अपने से ऊपर घर में ही देना चाहता है, तो अगर नंदनी और उसकी माँ ऐसा चाहते हैं तो वो गलत कैसे हुए माँ?
ये सुन बीच में टोकते हुए माँ बोली,
अगर वो तुमसे सच में प्यार करती तो तुम्हें तब भी अपनाती जब तुम्हारे पास जॉब नहीं थी। बेटा वो तो तुम्हारा फोन भी नहीं उठाती थी, ये कैसा प्यार था उसका।
माँ की बात सुन रोहन बोला,
माँ आप सोचो कि शायद नंदनी की वजह से ही मैं इस मकाम पर हूँ, उससे शादी करने के ख्वाब देखने के कारण ही मैंने इतनी मेहनत की कि आज मुझे इतनी अच्छी जॉब मिली। आपको तो नंदनी का शुक्रगुजार होना चाहिए, आप उल्टा उसे मतलबी और लालची बोल रही हैं। अब बस कल तैयार रहना, हमें कल जाना है नंदनी के घर, कहकर रोहन चला गया।
रोहन के जाने के बाद रोहन की मां बहुत उदास हो गई। उन्हें लगा, रोहन के पापा के जाने के बाद मैंने कैसे कैसे हालातों में भी रोहन की पढ़ाई पहले अच्छे स्कूल और फिर अच्छे कॉलेज में करवाई, अपना सारा सोना बेचकर उसे बाहर पढ़ने भेजा और कैसे आज रोहन ने अपनी अच्छी नौकरी लगने का सारा श्रेय नंदनी को दे दिया। आखिर नंदनी ने किया क्या है अब तक रोहन की जिंदगी को बेहतर बनाने में। फिर दूसरे ही पल रोहन की मां सोचने लगी, चलो कोई बात नहीं, अगर मेरा बेटा खुश है नंदनी के साथ तो मुझे उसकी खुशी में ही खुश होना चाहिए, आखिर जिंदगी तो उन दोनों ने ही जीनी है। अगले दिन रोहन और उसकी मां नंदनी के घर पहुंचे। नंदनी का रोहन के लिए रिश्ता मांगने के लिए रोहन वहां अपनी ऑफिस और नौकरी की बहुत तारीफ करने लगा। रोहन बोला,
आपके कहने के मुताबिक आज मेरे पास बहुत अच्छी जॉब है, मेरी बहुत अच्छी सैलरी भी है, मेरा अपना घर है, फिर भी ऑफिस की तरफ से मुझे आलीशान घर और गाड़ी भी मिली है। मैं शादी के बाद नंदनी को बहुत खुश रखूंगा।
फिर रोहन और नंदनी की सगाई हो गई, लेकिन नंदनी की मां अभी भी कुछ ज्यादा खुश नहीं थी। मां को नाखुश देख नंदनी मां से बोली,
माँ, क्या आप खुश नहीं हैं इस रिश्ते से?
नंदनी की मां बोली,
बेटा रोहन की प्राइवेट जॉब है, इसमें सैलरी ज़रूर अच्छी होती है, लेकिन कब जॉब से निकाल दे कुछ पता नहीं। ये तो तुम रोहन से शादी करना चाहती थी, इसलिए मैंने कुछ नहीं कहा।
मां की बात सुन नंदनी बोली,
माँ आप फिक्र ना करें, रोहन से मेरी बात हुई है, वो बता रहा था उसकी मुकाबले का कोई भी नहीं है उसके ऑफिस में, उसके बॉस भी उसको बहुत मानते हैं। और क्या नहीं है उसके पास, अच्छा घर है, गाड़ी है, बैंक बैलेंस, सब कुछ तो है। और हमें क्या चाहिए अच्छी जिंदगी के लिए। और अब ना कहने का सवाल ही नहीं होता था, क्योंकि हमारी शर्त रोहन ने पूरी की है, इसलिए आप टेंशन ना ले माँ।
रिश्ता होने के बाद अब रोहन और नंदनी हर दूसरे दिन मिलने लगे थे, कभी डिनर पे, कभी मूवी पे। रोहन नंदनी को एक्सपेंसिव गिफ्ट भी देता। एक दिन जब रोहन लेट घर आया तो रोहन की मां ने पूछा,
बेटा आज बहुत लेट हो गए, मैं कब से तुम्हारे इंतजार में बैठी हूँ।
ये सुन रोहन बोला,
हमा डिनर के बाद मैं नंदनी को ज्वेलरी शॉप पर ले गया था, उसका बर्थडे था तो गिफ्ट तो दिलाना था।
रोहन की बात सुन मां बोली,
बेटा तुम्हें नंदिनी को इतने महंगे गिफ्ट क्यों दिलवाते हो? अभी तुम्हारी नई नई जॉब है, तुम्हें थोड़ी सेविंग्स भी करनी चाहिए। कल को तुम्हारी शादी होगी, उसके लिए भी तो पैसा चाहिए। नंदिनी के कपड़े, ज्वेलरी, इन सब में बहुत पैसा चाहिए, और तुम हो कि हर दूसरे दिन नंदिनी को महंगे गिफ्ट्स दिलाते रहते हो। बेटा कुछ अपने फ्यूचर के बारे में भी सोचो।
मां को नाराज देख रोहन बोला,
माँ थोड़ा बहुत अपना स्टेटस भी दिखाना पड़ता है, अब नंदनी के बर्थडे पर उसे कुछ हल्का गिफ्ट दे दूं तो क्या कहेंगे उसके फ्रेंड्स और रिश्तेदार उसे कि तुम तो कहती थी कि मेरे मगेतर की इतनी अच्छी जॉब है, कितनी बदनामी होगी नंदनी की।
रोहन की इस तरह की बातें सुन माँ कुछ ना कह पाती, वो समझ गई थी कि अभी रोहन की आंखों पर नंदनी के प्यार की पट्टी बधी है। उसे कितना भी समझाओ उसे कुछ समझ नहीं आएगा। उसे अभी सिर्फ अपना स्टेटस और नंदनी दिखाई दे रही है। रोहन लोगों को ये दिखाने के चक्कर में कि मेरी जॉब बहुत अच्छी है, हर दूसरे दिन कभी दोस्तों के साथ तो कभी नंदनी के साथ महंगे रेस्तरा में डिनर करता। एक दिन रोहन को खबर मिलती है कि उसकी जॉब चली गई। वो कुछ समझ नहीं पाता कि ये अचानक उसके साथ क्या हुआ, क्योंकि उसके पास सेविंग्स के नाम पर भी कुछ नहीं था। वो हर महीने पूरी सेविंग्स नंदनी और अपने दोस्तों पर उड़ा देता था। थोड़ा संभलने के बाद रोहन ने नंदनी को फोन किया। रोहन की जॉब जाने की बात सुन नंदनी बोली,
रोहन तुम तो कहते थे कि ऑफिस में तुम्हारे मुकाबले का कोई नहीं है, अब क्या हुआ ये? मैं क्या बताऊंगी सबको, मेरी कितनी इंसल्ट होगी तुम सोच भी नहीं सकते।
रोहन हैरान होते हुए बोला,
इसमें इंसल्ट की क्या बात है नंदनी, तुम जानती हो कोरोना के कारण सब जगह लोग निकाले जा रहे हैं और तुम जानती हो मेरे में काबिलियत है, मैं इससे भी अच्छी जॉब ढूंढूंगा, बस थोड़ा सब्र रखो नंदनी, मैं जल्दी ही सब ठीक कर दूंगा। पहले भी तो तुम्हारी शर्त के मुताबिक मैंने रात दिन एक करके अच्छी जॉब ढूंढी थी।
रोहन की बात खत्म होने से पहले नंदनी बोली,
मैं अब और सब्र नहीं कर सकती रोहन, मेरी माँ नहीं मानेगी अब। मेरे लिए कितने अच्छे अच्छे रिश्ते आ रहे थे, तुम जानते हो ना रोहन, फिर भी मैंने माँ को तुमसे शादी करने के लिए कितनी मुश्किलों से मनाया था। बस अब और नहीं रोहन, मेरी तरफ से अब इनकार समझो, और अब मुझे कभी फोन मत करना रोहन।
कहकर नंदनी ने फोन रख दिया। रोहन के लिए ये झटका जॉब जाने से भी बड़ा था। उसे अब अपनी माँ की सारी बातें याद आ रही थी। वो हमेशा समझाती थी, नंदनी बहुत मतलबी और चालाक है, वो सिर्फ तब तक ही मेरे साथ थी जब तक सब ठीक था। दुख के दो पल आते ही वो सबसे पहले चली गई। रोहन माँ के पास गया, उन्हें सब बातें बताई और माँ से माफी मांगी। और माँ तो माँ होती है, बेटे के दो प्यार के शब्द बोलते ही पहले के बोले गई सब बुरी बातें भूल जाती हैं। वो रोहन से कहती है,
कोई बात नहीं बेटा, इंसान की जिंदगी में ऐसा वक्त हमेशा अच्छे के लिए ही आता है। इससे उसे पता चलता है कि कौन अपना है और कौन सिर्फ अपना होने का दिखावा कर रहा है। बेटा तुम्हारी जॉब गई है, इसका मतलब ये नहीं कि तुम काबिल नहीं हो। देखना तुम जब तुम्हारा अच्छा वक्त आएगा तब इन्हीं लोगों को अपने किए पर अफसोस होगा।
माँ की बातें सुन रोहन समझ गया था कि बुरे वक्त में कोई साथ दे या ना दे, लेकिन माँ हमेशा तुम्हारे साथ होती है, वो भी बिना किसी शर्त के। दोस्तों, कहानी आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं और कहानी को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।